हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे Application आवेदन पत्र की। तो आपका टॉपिक क्या है? Migration certificate, यानी कि प्रवास। पहले migration क्या होता है इसको समझते हैं। आप एक स्टेट में पढ़ते हैं और आपको दूसरे स्टेट में एडमिशन लेना है स्टडी के लिए, तो आपको एक सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है जिसका नाम है migration. Migration का हिंदी प्रवास, यानी कि एक राज्य से दूसरे राज्य में एडमिशन आपको तभी मिलेगा जब आप कॉलेज या स्कूल में ये Migration certificate सबमिट कीजिएगा। तो आप अपने स्कूल या कॉलेज से Migration certificate कैसे प्राप्त करेंगे, उसके लिए आपको एक Application लिखना होता है प्रिंसिपल के पास। तो वही मैं आपको आज Application बताऊंगा कि कैसे लिखना है, क्या उसमें ऐड करना है। तो आज हम लोग इसी Application पर बात करेंगे, जो कि एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है आपके एग्जाम के लिए भी और जनरल नॉलेज के लिए भी। तो Migration certificate के बारे में समझते हैं, चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप हेडिंग में लिखिएगा टू द प्रिंसिपल, उसके बाद लिखिएगा अपना योर स्कूल नेम या कॉलेज नेम होगा तो कॉलेज नेम लिख लीजिएगा, अपना सिटी लिख लीजिएगा। तो ये तब आपका हो गया टू द प्रिंसिपल। उसके बाद लिखिएगा योर स्कूल नेम या सिटी, शहर का नाम भी इसके बाद आप दे सकते हैं। सब्जेक्ट में क्या लिखना है? Application फॉर Migration certificate, यानी कि जो आपका आवेदन पत्र है वो किस लिए है भाई, तो migration यानी कि प्रवास मूल प्रमाण पत्र के लिए। रेस्पेक्टेड सर या मैडम, जिनके पास आपको लिखना है, with due respect I would like to state that I am a student of your prestigious school. सविनय निवेदन यह है कि मैं आपके प्रतिष्ठित विद्यालय का एक छात्र हूँ। I have passed twelfth class, मैं बारहवीं कक्षा पास कर चुका हूँ, फ्रॉम योर स्कूल, आपके विद्यालय से, एंड गॉट 80% मार्क्स, और मुझे कितना परसेंट मार्क्स मिला है, 80% मार्क्स मिला है। जो भी आपका मार्क्स आया होगा वो आप शो कर दीजिएगा। नाउ फॉर फर्दर स्टडीज़, अब मैं दूर जा कर के पढ़ना चाहता हूँ। आई नीड Migration certificate, और मुझे Migration certificate की क्या है, आवश्यकता है। Therefore I request you to kindly issue me migration certificate within 15 days. अतः श्रीमान से प्रार्थना है कि मुझे 15 दिनों के अंदर Migration certificate देने की कृपा प्रदान की जाए। I shall be thankful to you for this, इसके लिए मैं सदा आपका क्या रहूँगा, आभारी रहूँगा। उसके बाद आप क्या लिखिएगा, योर्स ओबीडियंटली, आपका आज्ञाकारी, अपना नाम दे दीजिएगा, डेट दे दीजिएगा। सिंपल सा है आपका, बिल्कुल आसानी से आप समझ गए होंगे Migration certificate कैसे लिखना है। Migration certificate जब आप, मैंने अभी बताया कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट में यदि जा कर के आप स्टडी करना चाहते हैं तो आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी।
तो कैसे लिखना है migration certificate एक बार फिर से समझ लेते हैं। स्टार्टिंग में दीजिएगा आप क्या, to the principal, your school name या कॉलेज नेम, अपना सिटी शहर का नाम दे दीजिएगा। सब्जेक्ट में क्या लिखिएगा, Application फॉर Migration certificate. उसके बाद लिखिएगा रेस्पेक्टेड सर या मैडम, जो भी आपको जिनके पास Application देना होगा। With due respect I would like to state that I am a student of your prestigious school. I have passed twelfth class या टेंथ क्लास, जो भी आप पास होंगे वो आप दे दीजिएगा, from your school and got 80% marks. Now for further studies I need migration certificate. Therefore I request you to kindly issue me migration certificate within 15 days. आप 20 डेज भी दे सकते हैं, 10 डेज भी दे दीजिएगा। I shall be thankful to you for this, इसके लिए मैं सदा आपका आभारी रहूँगा। योर्स ओबीडियंटली, आपका आज्ञाकारी छात्र, योर नेम, अपना नाम दे दीजिएगा और डेट दे दीजिएगा। तो ये आपका हो गया Migration certificate, जो कि एक इम्पोर्टेंट आपका Application है। इसे आप एक कॉपी में नोट कर लीजिएगा और जब भी समय मिले तो अपने दोस्तों को ज़रूर बताएं कि Migration certificate कैसे लिखना है, क्या मैटर होना चाहिए। कभी-कभी तो एग्जाम में भी आपका ये काम कर जाएगा Migration certificate. उम्मीद करते हैं कि ये Application आप ज़रूर अच्छी तरह से समझ गए होंगे। तो इसे नोट कर लीजिएगा और जब भी समय मिले तो दोस्तों को ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। और चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसके बाद मैं फिर एक और Application इम्पोर्टेंट अपलोड करूंगा। ओके, धन्यवाद।